Hello everyone, welcome to my YouTube channel ShikshaTakDigital. My name is SaurabhGupta and I teach English for competitive exams. Dear student, आज फिर मैं आपके लिए Super10Questions लेकर के आया हूँ और जिन्हें हमें सॉल्व करना है। And basically these questions are very very important for you और सारे एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी अपकमिंग CGL का बहुत से लोगों का एग्ज़ाम लगा हुआ है, तो ये सी जी एल्स के लिए, इसके बाद में इसके सुपर टेट का एग्ज़ाम लगा हुआ है, बहुत सारे एग्ज़ाम्स लगे हुए हैं। तो ये प्रीवियस ईयर्स में आए हुए क्वेश्चन है जिसे हमें सॉल्व करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए लिखा हुआ है गिव द प्लूरल फॉर्म। अब हमें इसमें प्लूरल फॉर्म बताना है, ठीक है। तो give the plural form of oasis. यहाँ पे एक शब्द मिल रहा है आपको, देखने को मिल रहा है ओएसिस इज रिटर्न। ओएसिस का मतलब आप देख-, देखा होगा जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो दूर ऐसा लगता है जैसे पानी है, है ना, वाटरिंग प्लेस लगता है, लेकिन वो होता नहीं है। और उसको हम हिंदी में बोलते हैं मरीचिका। क्या बोलते हैं? मरीचिका। तो ऐसा लगता है पानी है लेकिन वहाँ पानी नहीं होता है और झिलमिल झिलमिल लगता है, ठीक है। अब देखिए होता क्या है कि मैंने आपको लास्ट टर्न पे ही बताया था, लास्ट वाले वीडियो में बताया था कि अगर आपको एस आई एस मिल जाए वर्ड में तो जब प्लूरल बनाते हैं तो वो एस ई एस हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ओएसिस लिखा हुआ है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ओ ए एस ई एस, यानी सी ऑप्शन, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। आइए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे अर्ल लिखा हुआ है। अर्ल जो होता है ब्रिटिश का एक बहुत ही, अ, सामाजिक, अ, जो है पद पर होता है, बहुत ही उच्च पद पर पर्सन होता है। बेसिकली ये जो होता है वो मेल होता है, ठीक है। तो अगर फीमेल के लिए वर्ड यूज करते हैं तो बी फॉर बेबी यानी काउंटेस हो जाएगा। क्वीन मीन्स रानी होता है और ये कोई शब्द नहीं होते जो सी और डी में दिए हुए हैं। आगे नेक्स्ट आते हैं थर्ड नंबर पे, फिलिंग द ब्लैंक्स का क्वेश्चन दिया हुआ है। लिखा हुआ है द क्रिमिनल वाज रिलीज्ड, क्रिमिनल को रिलीज कर दिया गया, क्रिमिनल को छोड़ दिया गया, ऑन किस बिहाफ पर, फॉर अ फ्यू डेज, कुछ दिन के लिए। जब कोई भी क्रिमिनल होता है और कुछ दिन को अगर उसको बाहर के लिए रिलीज किया जाता है, छोड़ा जाता है, तो वो क-, कैसे, कैसे, कैसे रिलीज होता है, पैरोल पर होता है ना। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपको दिख रहा है, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। गारंटी हो नहीं सकता, ग्रांट हो नहीं सकता, क्योंकि ये यहाँ पे वर्ड सुटेबल नहीं है। आगे चलते हैं, फोर्थ नंबर क्वेश्चन, SenetenceCorrection है। अब यहाँ पे SenetenceCorrection करना है। लिखा है never before the students of India have so much been frustrated as today when the problems of unemployment are dominant. अब आप देखें यहाँ पे नेवर बिफोर लिखा है। आपको याद होगा कि एक शब्द जैसे नेवर है यहाँ पे, इसी प्रकार से आपका हार्डली आ जाता है, बेयरली आ जाता है, रेयरली आ सकता है, स्कार्सली आ सकता है, सेल्डम आ सकता है। तो ये बेटा किसको फॉलो करते हैं, अगर सेंटेंस की स्टार्टिंग इनसे होती है तो इन्वर्जन फॉलो होता है। और इन्वर्जन का बेटा मैंने मतलब बताया था आपको, इन्वर्जन का मतलब होता है putting the verb before subject, subject के पहले वर्ब का इस्तेमाल करना इन्वर्जन कहलाता है। यहाँ पे देखिए नेवर बिफोर लिखा हुआ है, ए पार्ट में तो कोई दिक्कत नहीं है। The students of India have so much, तो देखिए हैव लिखा हुआ है ना स्टूडेंट्स के पहले, इस हैव को हमें पहले लेकर के आना होगा।
द स्टूडेंट्स के पहले हैव को इंसर्ट करिए और सेंटेंस हमारा करेक्शन हो जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट है fifth number. Fifth number question में एक्टिव एंड पैसिव वॉइस का क्वेश्चन दिया हुआ है, लिखा है समबडी बिल्ट, बिल्ट यानी वर्ब की सेकेंड फॉर्म, वर्ब की सेकेंड फॉर्म दी हुई है, यानी ऑप्शन में आप क्या देखेंगे, वाज या वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, है ना। तो वाज या वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आप देखेंगे तो यहाँ पे दिस हाउस से उठेगा सेंटेंस, तो this house was built in 2001। यहाँ पर देखिए एक और हाउस है, this house was built by somebody. अब देखिए जब भी आप सेंटेंस करते हैं तो आज के जो मॉडर्न सेंटेंसेस है उसमें बाय समबडी या बाय समवन का यूज नहीं करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बी फॉर बेबी करेक्ट है। अगर ना होता, अ, ये वाला बी फॉर बेबी वाला ऑप्शन तो हमें मजबूरन सी ऑप्शन पे जाना पड़ता। आगे चलते हैं नेक्स्ट सिक्स नंबर क्वेश्चन पे। सिक्स नंबर क्वेश्चन पे नरेशन का क्वेश्चन दिया हुआ है, Kanan said to Shubha I will, यहाँ पर देखिए विल है तो विल का पास्ट वुड होता है। The return book after I have दिखाया है तो हैड हो जाएगा, तो वुड दिया है और हैड दिया है, और किसी ऑप्शन में ये दोनों कंडीशन फॉलो नहीं हो रही हैं, ठीक है। जैसे कि पहले ही क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे विल ही दिया हुआ है और यहाँ पे हैज़ दिया है, ये तो हो ही नहीं सकता। सेकंड नंबर देख लीजिए, टोल्ड ही वुड, वुड तो दिया है लेकिन यहाँ पे हैड नहीं दिया, ये गलत हो गया। थर्ड नंबर देखिए दैट लगा रखा है जब, और इसके बाद में विल लगा रखा है, ये भी गलत है। तो कौन सा option, D option, D option यहाँ करेक्ट है। आगे चलते हैं next seven number. Seven number question पे हमारा सिनोनिम पूछा गया है और सिनोनिम पूछा गया लीनियंट दिया है। लीनियंट जब मिल जाए तो यहाँ पे एक शब्द और मैं लिखना चाहूँगा, माइल्ड। माइल्ड का मतलब होता है कहीं ना कहीं पोलाइट है, काइंड है, जनरस है, है ना, तो ये सारे शब्द आ जाते हैं। अब यहाँ पर हमारे फि-, फिलहाल सिनोनिम की बात हो रही है, तो सिनोनिम का मतलब मर्सीफुल होना चाहिए, तो यहाँ पर फिलहाल मर्सीलेस है, ये तो एंटोनिम है, है ना, यानी ये तो एंटोनिम हो गया मर्सीलेस, लेकिन सिनोनिम चाहिए तो यहाँ पे ए ऑप्शन मिल रहा है मॉडरेट, मॉडरेट हो जाएगा। मैलिस का मतलब भी नेगेटिव वर्ड है, दुर्भावना, जिसके अंदर गलत भावना है। मैलिस शब्द दिख रहा है तो मैलिस से ही मिलता जुलता एक शब्द आता है malign, we can say that malign also. आगे next eighth number, eighth number पे देखिए क्विजेंट है। क्विजेंट का मतलब कोई भी पर्सन जो है वो लेजी है, लेजी है यानी इनएक्टिव है, इनएक्टिव है, है ना। और एक वर्ड और मिलता है आपको लिथार्जी, है ना, तो we can say that lethargy. अब यहाँ पर फिलहाल हमें आंसर की बात है तो यहाँ पर बेसिकली एंटोनिम चाहिए, तो यहाँ पर ए ऑप्शन दिख रहा है एक्टिव। डॉर्मेंट हमारा जो है क्विजेंट का सिनोनिम था, लेकिन एंटोनिम चाहिए था। और अनकंसर्न का मतलब जो है जो फिक्रमंद नहीं है। आगे चलते हैं next ninth number. Ninth number पे स्पेलिंग करेक्शन दिया हुआ है और क्रोनोलॉजी है ना, chron C H R O N chronology, कौन सा option, D option, D option correct है। आगे next tenth number, tenth number question है to feel like a fish out of water. आपको याद आएगा कि आप बचपन में एक पोयम पढ़ते थे, कविता पढ़ते थे, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी। आप, आप देख रहे हो फिश को अगर हम पानी से बाहर निकालेंगे तो वो कैसी फील करेगी, अनकंफर्टेबल फील करेगी ना। तो यहाँ पर कौन सा option, B for baby, B for baby हमारा करेक्ट हो जाएगा।
अब ये 10 क्वेश्चन देखिए बहुत ही कम समय में हमने इनको सॉल्व भी किया है। उम्मीद है ये सारे क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे और इसके बाद में आगे भी हम इस तरह के वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। तो बेसिकली क्या है, आपको हमारे चैनल के साथ में बने रहना है और इस चैनल को और ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ में प्रमोट करिए, इसको और ज़्यादा फॉरवर्ड करिए। और अपना कितने नंबर्स आपने गेट किए हैं आउट ऑफ टेन, टेन में से कितने नंबर आपने गेट किए हैं वो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है। तो this is all for today, next session पे फिर मिलते हैं। जय हिंद।